हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक और टिप्स लेके आई हूँ, tips and tricks. बहुत ही यूज़फुल है, आप घर में यूज़ करेंगे और ये इतनी अच्छी हैं कि आप इनको ज़िंदगी भर यूज़ करना चाहेंगे। तो चलिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं और उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए, पहली मेरी ट्रिक है इस सेफ्टी पिन को लेके। तो कि ये जो ये है हमारे घर में रेगुलर में यूज़ होने वाला कुकर का ढक्कन। तो क्या होता है, इसमें जब भी हम कभी दलिया बनाते हैं या फिर दाल वगैरह बनाते हैं तो इसके अंदर दाल वगैरह दलिया इकट्ठा हो जाता है, जिससे क्या होता है कुकर को फटने का बहुत डर रहता है। तो कुकर में ब्लास्ट ना हो, इसके लिए हम बहुत ज़रूरी है ये टिप्स कि ये जो सेफ्टी पिन है इसको हम इस तरीके से देखिए इसके अंदर डाल डाल के साफ़ कर लेंगे। इसको करना बहुत ज़रूरी होता है, आप हफ्ते में एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, यूज़ करिएगा। इससे क्या होगा, बिल्कुल सारे जो इसके जो होल हैं सारे खुले रहेंगे। देखिए जो ढक्कन के पीछे की साइड होता है ये भी यूज़ कर लेंगे हम, इसे भी इस तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो ये ज़रूर ये यूज़ करिएगा आप लोग, बहुत ज़रूरी होता है ये सब करना। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। दूसरी मेरी ट्रिक है इस गैस के बर्नर को लेके। अक्सर क्या होता है, हम लोग इसे बहुत टाइम तक अगर साफ़ नहीं करते हैं तो इसके जो होल्स हैं वो बंद हो जाते हैं और क्या होता है इससे जो इसमें से पीली पीली सी गैस निकलती है जो कालक छोड़ती है, जिससे हमारे बर्तन भी काले हो जाते हैं। तो समय समय पर इसको भी हमें साफ़ कर लेना चाहिए। तो इसके लिए मैंने एक बाउल में पानी लिया है और ये है नमक। नमक से बहुत, नमक तो बहुत ज़रूरी होता है इसके लिए, नमक से ये बहुत जल्दी आसानी से खुल जाते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है बेकिंग सोडा, जो बेकिंग पाउडर होता है हम लोग बेकरी में यूज़ करते हैं। और थोड़ा सा मैंने लिया है यहाँ पे सर्फ, इसकी जगह आप लिक्विड विम बार भी ले सकते हैं। अब एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है सिरका। अब इन सब, अब इन इस घोल के अंदर हम इस बर्नर को डाल देंगे। अगर आप ये सब यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप एक पाउच इसमें इनो का भी डाल सकते हैं। अब हम इसको ढक के एक घंटे के लिए छोड़ दिया है। एक घंटे बाद हम इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए अब आप क्या करें, कोई भी आपके पास स्क्रबर हो, इससे आप इसे साफ़ कर लें रगड़ के। और अगर ये भी ना हो तो आपके पास कोई पुराना टूथब्रश हो तो उस टूथब्रश से भी आप इसे साफ़ कर सकते हैं। इससे ये बहुत ज़्यादा इसके सारे जो होल्स हैं वो भी खुल जाते हैं और बर्नर भी चमक के बिल्कुल नए जैसा हो जाता है। तो एक बार इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करिएगा और ये ट्रिक अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो तो मेरी वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए ये कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है, बिल्कुल नए जैसा लगने लगा है। देखिए अब मैं आपको ये पुराना वाला भी दिखाती हूँ। ये देखिए इसमें और इसमें कितना फ़र्क है।
बहुत ज़्यादा ही साफ़ हो गया है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट ट्रिक है मेरी इस लिड को लेके। इस लिड में क्या होता है, जब भी हम इसे यूज़ करते हैं तो यहाँ साइडों में यहाँ पे देखिए कुछ गंदगी सी इकट्ठा हो जाती है। जब हम इसे बार बार यूज़ करते रहते हैं तो ये काफ़ी हार्मफुल रहती है हमारे खाने के लिए। इसे भी हमें टाइम टाइम साफ़ कर लेना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैं इसके साइडों में डाल रही हूँ नमक। नमक बैक्टीरिया को मार देता है और काटता है। तो देखिए नमक को हम इस तरीके से इस पर फैला लेंगे अच्छे से। और ये स्क्रबर लेके हम इसमें थोड़ा सा हम जो भी विम बार है वो लगा लेंगे और इसको हम अच्छे से रगड़ लेंगे। हर कोना इसका रगड़ेंगे जहाँ जहाँ पे जो केमिकल, जो खाने के पार्ट्स रह जाते हैं उन सबको हम साफ़ कर लेंगे। यहाँ बीच में भी होता है और बाहर भी होता है। देखिए यहाँ पर इस जगह भी निशान पड़ जाते हैं और जो साइडें होती हैं यहाँ पर इनको भी हमें साफ़ कर लेना चाहिए। तो देखिए मैंने आपको दिखाया है ये बिल्कुल साफ़ हो गया है एकदम क्लीन। तो चलिए दूसरी ट्रिक है मेरी, नेक्स्ट ट्रिक ये दाल को लेके है। अक्सर क्या होता है हम लोग दाल वगैरह रखते हैं तो दालों में क्या होता है कीड़े लग जाते हैं और ज़्यादा दाल होती है तो आपको उसको स्टोर करके रखना है तो आप इसमें चार से पाँच लौंग डाल सकते हैं। अगर लौंग नहीं डालनी है तो आप माचिस की तीलियाँ हैं या बड्स होती वो सॉरी टूथपिक होती हैं उसको या फिर माचिस की तीली को इसमें डाल सकते हैं। और ये भी ना करना चाहें तो उसके जगह आप ये सिल्वर फॉइल होती है इसके छोटे छोटे पीस करके उसके बॉल बना के ये भी इसमें डाल सकते हैं। तो इससे आपकी दालों में कभी कीड़े नहीं लगेंगे। वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अच्छी लगी हो तो, ताकि वीडियो ऐसी आपको बार बार मिलती रहे।